कल काफी सारे बच्चों के मैसेजेस पढ़ रहा था, बच्चे काफी परेशान नजर आ रहे थे, पूछ रहे हैं कि सर अब एग्जाम के लगभग दो महीने रह गए हैं, क्या हम अपना पेपर नंबर थर्ड जो कि Quantitative Aptitude है क्या वो निकाल पाएंगे? तो बच्चों इसका जवाब है हाँ। इन दो महीने के अंदर भी अगर आप सही ढंग से तैयारी करें जैसे जैसे मैं आज इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो आप एटलीस्ट सत्तर परसेंट तो आराम से ला सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो को अंत तक देखना ना भूलें अगर पास करना चाहते हैं तो। तो तीन भागों में डिवाइड कर रहा हूं। सबसे पहले लिख रहा हूं मैं प्रायोरिटी वन, उसके बाद आते हैं प्रायोरिटी टू, किसको देना है आपने प्रायोरिटी टू, और आखिरी में हमारा जाएगा प्रायोरिटी थ्री। चलो सबसे पहले हम लोग स्टैट वाले पोर्शन को उठा रहे हैं मेरे बच्चों। तो सबसे पहले स्टैट के अंदर आपने क्या क्या करना है इसको ध्यान रखना है, ठीक है। मैं सबसे पहले यहाँ पे स्टैट उठा लेता हूँ, स्टैट के अंदर देखते हैं। सबसे पहले इसके अंदर मेरे बच्चों आपने शुरुआत करनी है measure of central tendency and dispersion से, ठीक है जी। अगर मैं इस चैप्टर की बात करूं तो बच्चों यहां से आपको सीधा सीधा दस से बारह मार्क्स जो हैं वो देखने को मिलते हैं। इस चैप्टर में क्या करना है ये भी मैं आपको बता दूं। इस चैप्टर की खास बात है कि जो ज़्यादातर क्वेश्चन होता है ना वो प्रॉपर्टीज के ऊपर आते हैं और दूसरा फॉर्मूला। तो फॉर्मूला और प्रॉपर्टीज जो है वो आपने बहुत अच्छे से तैयारी करके जानी है। तो यहाँ से आप आसानी से मेरे बच्चों दस से बारह मार्क्स आप ला सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर आ जाइए आप लोग का कोरिलेशन एंड रिग्रेशन, ठीक है। कोरिलेशन अगर रिग्रेशन की मैं बात करूं तो यहाँ पे आप लोग का सीधा सीधा अगर मैं बात करूं तो ये पाँच से लेकर सात मार्क्स आप मान सकते हो कि यहाँ से आपको देखने को मिलेगा, ठीक है बच्चों। क्या बोल रहा हूं मैं, five to seven marks correlation regression से आपको देखने को मिल सकता है। यहाँ पे भी आपने क्या करना है, प्रॉपर्टी और फॉर्मूला जैसे कि मैंने आपको ऊपर बताया है वही चीज आपने यहाँ पे भी करनी है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आ जाओ आप लोग, बहुत इजी चैप्टर है जो कि है आपका इंडेक्स नंबर। इंडेक्स नंबर की अगर मैं बात करूं तो बच्चों यहाँ पे आपको थ्योरी देखने को मिलेगा बहुत सारे, तो थ्योरी तो इसकी बहुत अच्छे से कवर करना है। प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी आते हैं बट बहुत इजी आते हैं। जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, आप लोगों को बता दे रहा हूं, इसमें एक आपको मिलेगा जिसके ऊपर हर अटेम्प्ट में क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के ऊपर। यहां से अगर मैं बात करूं बच्चों आपको, तो यहां से अगर मैं बात करूं तो फाइव टू सेवन मार्क्स लगभग आप यहां से देखने को आपको मिल सकता है, ठीक है, इंडेक्स नंबर की अगर मैं बात करूं।
इसके बाद नेक्स्ट आप आ जाओ, दो चैप्टर हैं आपके यहाँ पे। अब एक है स्टैटिस्टिकल डिस्क्रिप्शन ऑफ डेटा और इसका साथ और एक यूनिट ऐड हो गया है, है ना, न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग, जो कि है आपका सैम्पलिंग। यहां से अगर मैं बात करूं बच्चों, 6 से 8 मार्क्स जो है आपको यहां से देखने को मिलेंगे, ठीक है। और ये जो है टोटली थ्योरी है, मतलब 90 से लेकर 95% थ्योरी ही क्वेश्चन इसमें से आपको देखने को मिलेंगे। तो बहुत अच्छे से आपने इसकी तैयारी करनी है। स्टैट में आप लोग ये कंप्लीट कर लो। इन चैप्टरों को आपने सबसे पहले प्रायोरिटी देनी है, ठीक है। मैं बस उन चैप्टर की बात कर रहा हूं जिनको सबसे ज्यादा प्रायोरिटी देंगे तो 70 मार्क्स तो आपके आसानी से आ जाएंगे, ठीक है। तो ये आपने सबसे पहले करना है। एक बार दोबारा रिपीट कर रहा हूं, स्टैट के अंदर measure of central tendency and dispersion, उसके बाद नेक्स्ट आ जाएगा आपका कोरिलेशन एंड रिग्रेशन, नेक्स्ट है इंडेक्स नंबर, उसके बाद statistical description of data and sampling. उसके बाद मैं आ रहा हूं बच्चों मैथ्स के ऊपर, ठीक है। मैथ्स में आपने क्या क्या करना है, तो अगर अब मैं बात करूं मैथ्स के अंदर किसको देना है सबसे पहले प्रायोरिटी, तो मैथ्स के अंदर आपने दो चैप्टर है खास करके, उनको बहुत इंपॉर्टेंट, उनको बहुत इंपॉर्टेंस देना है बच्चों। पहला है आपका ratio, proportion, indices and log. यहां से अगर मैं बात करूं तो यहां से आपको सीधा सीधा 5 से लेकर अगर मैं कहूं 7 मार्क्स आपको देखने को मिल सकते हैं, ठीक है जी। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत आसान है ये, इसलिए मैंने लिखा है। नेक्स्ट आता है बच्चों मैथमेटिक्स ऑफ फिनेंस, ठीक है। ये चैप्टर वही है जो पुराना वाला था, टाइम वैल्यू ऑफ मनी, इसमें कुछ चेंजेस नहीं है। सबसे ज्यादा वेटेज इस चैप्टर का आपको देखने को मिलता है। यहां से अगर मैं बात करूं 14 टू 50 मार्क्स, 14 से 15 मार्क्स आपको यहां पे देखने को मिलेंगे, ठीक है। बहुत बड़ी बात है, समझ में आ रही बात। अब अगर मैं बात करूं स्टैट की बच्चों, तो यहां से आपको सीधा सीधा 30 मार्क्स स्टैट के अंदर देखने को मिलेंगे, ठीक है। और उसके बाद मैथ्स के अंदर बात करें तो यहां से 20 नंबर आप लगा के सकते हैं कि आराम से आपके आ जाएंगे। इसके बाद बच्चों लॉजिकल रीजनिंग, लॉजिकल रीजनिंग के अंदर आपको 4 चैप्टर्स मिलेंगे और वेटेज है 20 मार्क्स का, तो हुआ ना टोटल 70। तो ये देखो 30, 20 और 20, तो आपका टोटल अगर मैं बात करूं 70% तो आपके कहीं नहीं गए, मतलब 70 मार्क्स आपके कहीं नहीं गए। और ये सारे वो चैप्टर हैं जो बहुत ही आसान है, चाहे वो नॉन मैथ्स बैकग्राउंड के बच्चे हो चाहे मैथ्स बैकग्राउंड के बच्चे हो, सबने तो करना ही करना ही है, ठीक है। 70 यहां से देखो आपके पक्के हो रहे हैं। अगर मान लो 1 2 3 थोड़े बहुत गलत भी हो गए तो कहीं ना कहीं 65 से 60 के अंदर तो आप आसानी से ला सकते हो, ठीक है। तो बहुत अच्छे तरीके से तैयारी करनी है, जैसे जैसे आप लोगों को बताया उस हिसाब से आपने तैयारी करनी है। इसके बाद जब अगर आपका ये हो जाता है, आपको लगता है कि नहीं आप और भी कुछ करना चाहते हैं या कर सकते हैं, आपके पास टाइम है, तो बच्चों उसके बाद आपने प्रायोरिटी देना है किस किस को, सेकंड प्रायोरिटी आपने देना है यहाँ पे स्टैट्स के अंदर देना है आपने यहाँ पे प्रोबेबिलिटी, ठीक है, प्रोबेबिलिटी आप कर सकते हैं। उसके बाद बात करूं मैथ्स के अंदर तो यहां से आप कर सकते हैं सीक्वेंस एंड सीरीज, ठीक है, इसको सेकंड प्रायोरिटी देनी है। इसके बाद यहां पे कर सकते हैं आप परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन, ठीक है। इसके साथ साथ यहाँ पे चाहे आप इसके साथ साथ आप इक्वेशन कर सकते हैं, बहुत इजी चैप्टर है, ठीक है, इक्वेशन के अंदर, तो ये आप सेकंड प्रायोरिटी इनको आप दे सकते हैं। उसके बाद बाकी जो बचे हैं, जैसे कि आपका स्टैट्स के अंदर बचा है थ्योरेटिकल डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है, बच्चों को थोड़ा मुश्किल लगता है ये थ्योरेटिकल डिस्ट्रीब्यूशन, ये आप कर सकते हैं। उसके बाद सेट्स, ठीक है, relation and function, relation and function ये आपका आ गया, ठीक है। उसके बाद आपका डेरिवेटिव और इंटीग्रेशन आप लोग कर सकते हैं, तो इसको आपने आखिरी में प्रायोरिटी देनी है। तो ये टोटली मैंने लगभग आपको 100% मार्क्स का बता दिया, बट विशेष करके जो मैंने आपको बोला है प्रायोरिटी 1, ये तो आपने करना ही करना है मेरे बच्चों। नॉन मैथ्स बैकग्राउंड के बच्चों के लिए ये बिल्कुल जो तैयारी मैं बता रहा हूं ये जड़ी बूटी साबित तो होगी, ठीक है। अब रही क्या सर ये सिर्फ तैयारी कर ले तो हो जाए, तो बच्चों ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि मैं अक्सर ये कहता हूं कि कम से कम 1.5 से 2 महीने आप लोग के पास रिवीजन के लिए भी होने चाहिए, तो साथ साथ में आप लोगों ने रिवीजन भी करना है। तो इसके लिए आप लोग क्या कर सकते हैं, हमारी रिवीजन बुक जो है उसको फॉलो कर सकते हैं, जहां पे हर एक चैप्टर का है ना समरी नोट्स आपको दिया गया है, फॉर्मूले दिए गए हैं, प्रॉपर्टीज दिए गए हैं, बहुत बेहतर तरीके से दिए गए हैं। और यही नहीं, जो उसमें प्रायोरिटी क्वेश्चंस हैं वो भी दिए गए हैं, ठीक है, तो उसको आप जरूर करें। दूसरी बात, टेस्ट देना अनिवार्य है। आप लोग का टेस्ट फ्री में कंडक्ट होता है हर संडे, ठीक है, उसको दे, मोटिवेशन जरूर आएगा बच्चों। हो सकता है कि पहला टेस्ट देने पर आपके नंबर कम आ रहे हो, बट हार नहीं माननी है। सक्सेस के लिए क्या करना पड़ेगा, आगे बढ़ने के लिए क्या करना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी। तो बार बार आप टेस्ट दे, और आपका सच में कह रहा हूं गारंटी के साथ कि आप लोग का सही मार्क्स आ जाएगा जब अगर लगातार टेस्ट देते हैं। हो सकता है आज कम है, हो सकता है थोड़ा बढ़ेगा और बढ़ेगा, बट हार नहीं माननी है। जब तक सही नहीं आ रहे मार्क्स आपने देते जाना है। अगर कहीं दिक्कत लग रही है रिवीजन बुक फॉलो करो, उसको देखो बार बार, ठीक है, फिर टेस्ट दो तो हो जाएगा। अब बच्चों ये जो टेस्ट है खास करके बता दूं ये संडे होता है और ये फ्री में होता है, ठीक है। बट कुछ बच्चे चाहते हैं कि सर टेस्ट हम रेगुलर बेसिस पे देना चाहते हैं, तो वो भी अवेलेबल है, बट वो आपको पेड रूप में मिलेगा। वहां पे सिर्फ मैथ्स का ही नहीं बल्कि आपका उसके अंदर इको का भी, अकाउंट्स का भी, लॉ का भी सब टेस्ट होता है, वो पेड के अंदर आपको आएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया जा रहा है, टेस्ट का भी एज वेल एज आपका रिविजनरी बुक का भी, वहां जाके आप परचेस कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस स्ट्रेटेजी को अपनाएंगे और आसानी से सत्तर परसेंट जो है वो आप लेकर आएंगे। तो मिलते हैं बच्चों बहुत जल्द और एक वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री श्याम।